ओम नमः शिवाय। आज बहुत महत्वपूर्ण वीडियो के साथ आपके साथ हूँ। गुरुदेव द्वारा एक स्पेशल वीडियो चार पाँच साल पहले शायद मुझे यही ध्यान है, हम सबको Sharad Purnima के उपाय के बारे में दिया था। जैसे कि शरद पूर्णिमा साल भर में सबसे बड़ी पूर्णिमा के रूप में जानी जाती है। कई तरह की बीमारियों का उपचार इस दिन किया जाता है। जीवन की धन संबंधी परेशानियाँ या कोई सा भी आपके जीवन में व्यापार न चल रहा हो, घर पर लक्ष्मी का वास न होता हो, संतान संबंधी समस्या हो, कोई भी समस्या हो, उसके लिए यह उपाय एक बार ज़रूर करके देखिएगा। माफ़ कीजिएगा, खीर मैं नहीं बना पाई, जो सामग्री थी कैसे करना है क्या करना है वही विस्तार से बताने की आप सबको कोशिश की है। खीर उसी दिन बनेगी, आप भी उसी दिन बनाइएगा। चावल की आपको खीर बना लेनी है, दूध की, गाय का दूध हो तो उत्तम है। आपको इस खीर को छत में रख देना है। सामग्री आप देख पा रहे हैं, एक जल का लोटा चाहिए जिस पर एक ऊपर से लगा हुआ ढक्कन होना चाहिए, कोई सा भी हो सकता है, स्टील की कटोरी रख दीजिए। उसके ऊपर आपको श्री लक्ष्मी मैया की फोटो रखनी है। वह ना हो तो आप कोई चांदी का सिक्का ले सकते हैं या जिस पर माता लक्ष्मी की मूर्ति अंकित हो वह ले सकते हैं। आपको दीपक लेने हैं और आपको दीपकों की संख्या इकतीस लेनी है, थर्टी वन। उन्हें लंबी बाती के दीपक के रूप में लंबी बाती का दीपक बनाना है और घी का दीपक आपको लगाना है। आपको क्या करना है, इसके बाद आपको छत पर जाना है। कमल गट्टा जैसे मैंने बताया वह भी चाहिए, पान के पत्ते भी पांच चाहिए। खीर बना लेनी है, उसे एक कटोरी में, एक शरद पूर्णिमा के दिन डब्बे में रखते हैं वह रखनी है, साथ ही एक कटोरी में अलग से लेके जानी है। अब आपको जो इकतीस दीपक है वह जो कलश भर रखा है उसके सामने लगा देने हैं इस तरह से। इसके अंदर आपको एक कमल गट्टा डालना है और जो इकतीस दीपक हैं उनमें एक एक कमल गट्टा डालते हुए घी का दीपक लंबी बाती का हो, मिट्टी के आपको दीपक लेने हैं। इनको छत में आपको माता लक्ष्मी के आगे लगा देना है। साथ ही पांच पा, आपको पांच पान के पत्ते लेने हैं, इन पर थोड़ा थोड़ा माता लक्ष्मी को भोग लगाना है खीर के साथ। जो पान के पत्ते हैं इनमें थोड़ा थोड़ा खीर रखकर माता लक्ष्मी को चढ़ाने हैं। इसके बाद माता लक्ष्मी का जो आपने मूर्ति ली है या आपने इस तरह से चांदी का जो आ, सिक्का लिया है, इसकी पूजा करनी है विधि विधान से। माता लक्ष्मी को स्मरण करना है, उनका पूजन करना है विधि विधान से और अपने मन की कामना माता लक्ष्मी को कहनी है। अखंड सुहाग के लिए करें या जीवन की किसी भी समस्या के लिए आपको यह छोटा सा उपाय करना है। स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे किस तरह से यह उपाय करना है। खीर आपको रखनी है इन पत्तों के ऊपर और इकतीस आपको संख्या लेनी है, पाँच आपको पान के पत्ते लेने हैं, इकतीस आपको दीपकों की संख्या लेनी है। इस तरह से कमल गट्टे उनके अंदर डालकर आपको विधि विधान से माता लक्ष्मी को चंद्रदेव के आगे पूजन करना है और अपने मन की कामना कहनी है। अवश्य पूर्ण होती है। यह दिन सच में अपने आप में अद्भुत होता है। जो भी इस दिन सच्चे मन से पूजन करता है उसके जीवन की समस्त कामना पूर्ण होती है। इसके बाद आपको जो खीर आपने अलग से डब्बे में, मैंने जैसा शुरू में ही बताया, उसे नीचे लाना है और अपने पूरे परिवार के सदस्यों को बांटना है। और साथ ही जो यह दीपक है वह आप घर पे रखना चाहें तो ठीक है, नहीं तो इनको किसी पीपल वृक्ष के नीचे रख दीजिए। और साथ ही जो खीर बनाई है, जो माता लक्ष्मी को अर्पित की है, उसे भी आप पीपल वृक्ष के नीचे रख दीजिए, क्योंकि खुले में यह प्रयोग हुआ है, कोई कीट पतंगे भी हो सकते हैं। ऐसे में आपको यह खाना सही नहीं है। आप उस डब्बे की जो खीर बनाई है, जो किसी बर्तन में आपने रखी है, वह अपने घर वालों को देनी है। इस तरह से यह पूजन करना है। और जो लक्ष्मी मैया का आपने सिक्का लिया है उसे इसी तिजोरी में रखते हैं। वीडियो यूजुअल रहा हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। जय माता दी।